वैशाली नगर इस्ते शोरूम में चोरी करने वाला चोर गिरफतार पुलिस कर रही है अन्य आरोपियों की तलाश अश्मेर के क्रिशन गंस्थाना पुलिस ने वैशाली नगर इस्टे शोरूम में हुई चोरी की वारदात में शामिल चोर को बाहन के साथ गिरफतार किया है जिसे आज नयाले में पेश किया गया जहांसे रिमान मिलने पर उससे कड़ी पूछताश की जाएगी मामले की जानकारी देतेवे क्रिशन गंस्थाने के एसाई नाथूलाल ने बताये की तेस दिसंबर को लोकेश कोठारी के ब्रांडेट शोरूम में अग्याद बदमाशों दुआरा चोरी की वारदात को अंजाम दिया गया और ढ़ाई से तीन लाग के ब्रांडेट कपड़े बदमाशों ने चुरा लिए इस मामले में करोली निवासे रिशिराज मीना को गिरफतार किया गया इस मामले में अभी भी अन्य आरोपी परार है आरोपी से एक वाहन भी चप्त किया गया जिसे आज नेयले में पेश किया गया है जहां से PC रिमांड मांगा गया है जिसके के आरोपी से कड़ी पूस्ताज की जा सके इस मामले में चोरी हुए कपड़े और अन्य आरोपियों का पता लगाने के साथ विभिन वारदातों को लेकर भी जानकारी जुटाई जाएगी यह एक 23 तारी की रातरी को एक सोरूम में कपड़े चोरी हुए थे उसमें मुकदमा दर्ज हुकर के मिल्जिमों की तलास की तलास करने से एक बिजल पूर थाना कुड़गां जिला करोली का मुद्धे मिल्जिम मिला जिसको ग्रिफ्तार किया है मुद्धे मुद्धे मेसे तलास करें और तलास करके कि बर्मारी उल्जिम पैंटे सर्टें और जाकेटे चोरी वी ती जिस पे मुकदमा दर्ज करके तलास की गई तलास में अभी एक मुल्जिम और एक एक्स की गड़ी जप्त की है तप्तीस अभी जारी और भी और अरफी प्रावर है उनके बारे में तपीस की जारी है रिशी राज मेना उर्फकेडी ये बिजलपुर गाउं है कुड़ो गाउं थाने में जिला करो लिए आजपी सरी मांगने के लिए जा रहे हैं आपका नाम आले एसाई, पुलिस्ताना फिर्सेंगाइजी अपने घर नहीं होंडा लाएंगे सरवतम सेल्ज और साविस भी पाएंगे तीस साल का भरोता जो अपनाएंगे अजमेर आटो ले आए हैं अजमेर होंडा जहां हैं होंडा टू वीलर्स की कम्प्लीट रेंज और साथ में वही विश्वास वही भरोसा जिसे आप जानते और पहचानते हैं तीस सालों से अपने घर नहीं होंडा लाएंगे